Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. Guys, जैसा कि आप ये नोटिस स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये नोटिस कल मिला था मुझे और ये सोल की साइट पर भी है, ठीक है। सो मेनली इस नोटिस में है क्या, वो मैं आपको एक नॉर्मल से बातों में वैसे ही समझा देती हूँ, उसके बाद मैं इसको पढ़ के भी सुना दूँगी कि इसके अंदर बोला क्या गया है, ठीक है। Seoul South Study Centre South Moti Bagh, south campus जो है आपका मोती बाग, ये वहाँ की तरफ से पब्लिश किया गया है। सो, इसमें मेन बात ये है कि जिस भी स्टूडेंट की मार्कशीट में ए बी एन ए या फिर फेल आया है ना, जैसे कोई भी सब्जेक्ट के आगे मान लो एग्जाम्पल के तौर पे एजुकेशन का सब्जेक्ट है, चाहे वो कोई भी कोर्स का बच्चा है, तो उसका एजुकेशन का सब्जेक्ट है या फिर इंग्लिश का सब्जेक्ट है, उसके आगे एफ एफ लिखा हुआ है एंड सबसे नीचे पास्ट की जगह ई आर लिखा हुआ है इन इंग्लिश, ठीक है। तो अगर ऐसा कुछ आया है तो इस नोटिस को बिल्कुल रीड करो बच्चों और Grievance Redressal Form 2021 Link पर क्लिक करके इसको फिल कर दो, ठीक है। इसका जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है। अब इसका जो है मेन थर्ड पॉइंट, सबसे पहले हम थर्ड पॉइंट पे फोकस करेंगे कि थर्ड पॉइंट में इन्होंने ये बोला है, submit a copy of their marksheet having date, phone number and write online grievance redressal form submitted at information counter. मतलब ये है कि जो थर्ड पॉइंट है ना, इसमें बोला गया है कि इंफॉर्मेशन काउंटर कैंपस में ही है और आपको कैंपस जाकर ही अपनी मार्कशीट की कॉपी मतलब लेकर जानी है और उसमें फ़ोन नंबर और online grievance redressal form submitted लिखना है, ठीक है। अब हम इसको फॉर्म को पूरा अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे कि भाई इसमें बोला क्या गया है। देखो, सबसे पहले है दो student who have A B fail N A in their marksheet in one or more subjects must fill and submit the U G A B E slash O B E grievance redressal form 2021 online link through SOUL website sol dot sol dot D U dot A C dot in, ठीक है। जैसा मैंने आपको बता दिया कि ये सोल की साइट पर भी आपको प्रोवाइड किया गया है। तो इन्होंने बोला है कि जिस भी बच्चे का फेल आया है, एन ए आया है या ए बी आ रहा है, वो बच्चा यू जी का ए बी मोड का हो या ओ बी मोड का हो, तो वो ये फॉर्म सोल की साइट पर जाकर क्लिक वो फिल कर सकता है। अब नोट में इन्होंने सबसे फर्स्ट पॉइंट बोला है, student must fill and submit separate form for each fail A B N A subject. इन्होंने बोला है कि जो बच्चा है वो अपना इन तीनों प्रॉब्लम्स में के लिए किसी भी सब्जेक्ट का फॉर्म अलग-अलग फिल करेगा। मतलब मान लो कि एजुकेशन और इंग्लिश दो सब्जेक्ट में किसी बीए प्रोग्राम बच्चे के आगे फेल लिख दिया गया है, तो आप एजुकेशन का फॉर्म अलग फिल करोगे और जो आपका इंग्लिश का फॉर्म है वो आप अलग फिल करोगे, ठीक है। सेकंड है save the screenshot of their form thank you page after final submission of grievance redressal form and keep in your mobile या फिर कंप्यूटर। यहाँ पर इन्होंने बोला है शिकायत निवारण फॉर्म जो है ना उसको अंतिम रूप से जमा करने के बाद उनके फॉर्म पेज का जो स्क्रीनशॉट है वो सेव करके रखें और वो चाहे वो आप अपने मोबाइल में लो या फिर कंप्यूटर में लो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ये डाउट होता है, मैम हमने तो लैपी से करा, हमने ये करा वो करा, तो उसमें भी स्क्रीनशॉट आ जाते हैं, नहीं आते तो मोबाइल से फ़ोटो ले लो यार, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, थर्ड पॉइंट मैं आपको समझा चुकी हूँ। फोर्थ पॉइंट में इन्होंने बोला है student may need to wait for around two three weeks for result correction. अब जैसे कि मैंने आप लोगों को जितने भी अभी तक फॉर्म बताए हैं, रीचेकिंग का, रिवॉल्यूशन का और ए बी का भी बताया था, ठीक है ना, तो ये सारे फॉर्म का मेन क्या बात थी कि जो भी था वो नॉर्मली आपका दो या तीन दिन के अंदर जवाब दिया जा रहा था, ठीक है। लेकिन इसमें इन्होंने बोला है कि स्टूडेंट may need to wait around two three weeks, दो तीन वीक तक आपको वेट करना पड़ेगा करेक्शन का कि रिज़ल्ट में क्या करेक्शन आती हैं। और पांचवा पॉइंट ये दिया है, see your result on daily basis as result update frequently. अपना परिणाम दैनिक आधार पर देखें क्योंकि परिणाम बार बार अपडेट होते रहते हैं। अब इसके लिए एग्जाम्पल मैं ये बताऊंगी कि एक बहुत सारे बच्चों ने मुझसे ये बोला कि मैम हमारे मार्कशीट में तो मदर नेम आ ही नहीं रहा। तो बच्चों आप लोग खुद पता करो, मैंने यही बात मैक्सिमम बच्चों को बोली कि बच्चा आप अपना अगेन जो है रिज़ल्ट को अपडेट करो, देखो जाकर, अब आपकी मदर का नेम शो हो गया होगा। और वही हुआ, बच्चों की मदर का नेम शो होने लगा। तो इन्होंने बोला है कि दो तीन हफ्ते तक जब भी आपको टाइम मिले, याद आए कि हाँ भाई मैं भी कॉलेज में हूँ, अपना रिज़ल्ट मैंने दिया है सही करने के लिए, तो आप उसको जाकर अगेन चेक करो बार बार कि वो हो भी सकता है जल्दी अपडेट हो जाए, नहीं तो दो तीन हफ्ते तक मतलब आधा महीना आपको इंतज़ार करना ही करना है, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आप अपने थर्ड सेमेस्टर की वजह से नेक्स्ट ईयर को वेस्ट मत करिए। पेपर आपके दिसंबर में होने हैं, ऑफलाइन होने हैं, तो प्लीज़ बेटर रहेगा कि आप थर्ड सेमेस्टर या फोर्थ सेमेस्टर के रिज़ल्ट की वजह से अपना माइंड डिस्टर्ब मत करो। इन केस फोर्थ सेमेस्टर का रिज़ल्ट नहीं आता और बाई चांस किसी बच्चे की आने के बाद उसमें ई आर लग जाती है तो उसका पेपर सिक्स सेमेस्टर में होगा स्टूडेंट्स, ये बात मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ। तो इसलिए बेटर रहेगा कि आप बिल्कुल भी परेशान मत हो, आप सिर्फ इस फॉर्म को फिल करो। अगर आपका फेल भी लिखा हुआ है तो भी ये जो फॉर्म है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर देती हूँ, बट ये जो वेबसाइट उन्होंने दी है वेबसाइट से भी आप जाकर देख सकते हैं। I hope आपको इस फॉर्म की वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन नहीं रहा हो। इनकेस कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.